तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपका जो परफॉर्मेंस है उसको कैसे आके कैसे मेजर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप काम कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है। ये ये जो वीडियो है ना, यहाँ पे एक्सरसाइज बहुत सारे ज़्यादा है यहाँ पे, इसलिए मैं बार बार आपको कहता हूँ पेन एंड पेपर रखें और खुद का जो आकलन है, खुद का जो एनालिसिस है उसको करें, ताकि आपको ये पता चले कि आप में क्या खामियाँ हैं, किस जगह पे आप पिछड़ जा रहे हो, किस किस जगह पे आप पीछे आ रहे हो, किस जगह पे आप बहुत ही आगे हो, कौन सा आपका स्ट्रेंथ है, कौन सा आपका वीकनेस है। क्योंकि अगर आपको ये पता ही नहीं है आपका स्ट्रेंथ क्या है, आपका आपका वीकनेस क्या है, तो फिर आप आगे कैसे बढ़ोगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि आप कितने प्रोडक्टिव हो। प्रोडक्ट प्रोडक्टिव का मतलब ये होता है, ये नहीं कि ऑफिस में आप दस घंटा बैठे हुए हो उसको प्रोडक्टिव नहीं कहता है क्या कहते हैं। दस घंटे बैठ के आपने क्या किया है, अपने कंपनी के लिए क्या किया है, अपने सेल्स के लिए क्या किया है, वो बहुत ज़रूरी होता है। तो इसके लिए क्या ज़रूरी है, यहाँ पे आपको जो जानना पड़ेगा वो है आपका कन्वर्शन रेट। कन्वर्शन रेट का मतलब होता है कितने सारे कस्टमर को आप कन्वर्ट कर पा रहे हैं। तो यहाँ पे जो आंकड़ा आपके पास होना चाहिए कि अगर आप सौ कस्टमर्स के पास जा रहे हैं तो सौ कस्टमर्स में से कितने सारे कस्टमर आपके कन्वर्ट हो रहे हैं। जैसे मैंने कहा कि जब भी आप अच्छे शुरू कर रहे हो तो आपका कन्वर्शन रेशियो में भी दो परसेंट तीन परसेंट होगा। जब आप बहुत ही अच्छे एक्सपीरियंस हो जाओगे तो मैक्सिमम आपका सात से आठ परसेंट या मे बी दस परसेंट आपका कन्वर्शन रेशियो बहुत ही मुश्किल से हो सकता है। स्टैंडर्ड होता है छः परसेंट या पाँच परसेंट के अंदर ही आपका लोगों का रहता है। तो इसका मतलब है पचानवे प्रतिशत लोग आपसे सामान नहीं खरीदेंगे। तो आपने जब अपना कन्वर्शन रेट आपने निकाल लिया कि हाँ ये मेरा कन्वर्शन रेट है, तो इस जगह पे आपका जो कन्वर्शन रेट है उसको आप किस तरीके से बेहतर बना सकते हैं। तो इसलिए आपको यहाँ पे आपका जो सेल्स जो हो रहा है उसके बारे में आपको जानना पड़ेगा, उसके बारे में थोड़ा सा आपको एनालिसिस करना पड़ेगा, थोड़ा सा उसके बारे में आपको थोड़ा सा मेजरमेंट करना पड़ेगा, होमवर्क करना पड़ेगा। तो इसलिए आपको क्या करना है, आप पेन एंड पेपर लीजिए और यहाँ पे अपनी वीकनेस के बारे में बताइए, लिखिए कि मुझे बात करने में दिक्कत होती है, मैं थोड़ा सा स्टैमर करता हूँ, मुझे बहुत बहुत डर लगता है कस्टमर के पास जाने में, या कस्टमर मुझे क्या बोलेगा, क्या सोच रहा है मुझे पता नहीं है, कस्टमर के बॉडी लैंग्वेज के बारे में मुझे पता नहीं है। तो आपकी जो जो वीकनेसेस हैं, आपकी जो जो दिक्कतें हैं उसको लिखिए। ये लिखना बहुत ही ज़रूरी है, अगर आप नहीं लिखेंगे तो फिर बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आपकी होगी। और जब आपने अपना वीकनेस लिख लिया तो लिखने के बाद आपको ये लिखना है, दूसरे कॉलम में लिखना है या दूसरे पेज में लिखना है कि ये जो प्रॉब्लम पॉइंट प्रॉब्लम वन है, वीकनेस नंबर वन है, तो उसको किस तरीके से मैं ओवरकम कर सकता हूँ या किस तरीके से मैं उसको थोड़ा सा कम कर सकता हूँ। अगर आपको डर लगता है तो डर एकदम जाएगा नहीं, पर डर को तो थोड़ा कम कर सकते हैं। अगर आपका स्टैमरिंग होता है तो स्टैमरिंग तो पूरा जाएगा नहीं, थोड़ा तो कम कर सकते हैं। अगर आप देख रहे हो कि बॉडी लैंग्वेज समझ में नहीं आ रहा है तो थोड़ा सा तो प्रैक्टिस करके उसको थोड़ा सा कम कर सकते हो। तो हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन होता है। इस जगह अगर आपका वीकनेस, जितना भी वीकनेस है उसके बारे में आप थोड़ा सा देखिए, उसके बारे में थोड़ा सा समझिए, उसको ये लिखिए कि किस तरीके से उसको थोड़ा कम कर सकते हैं, किस तरीके से उस वीकनेस को थोड़ा सा कम करके अपने स्ट्रेंथ को ज़्यादा बढ़ा सकते हैं।
तो इस जगह पे जब आप इसको करोगे तब क्या होगा, आपको पता चल जाएगा कि आपका वीकनेसेस क्या है। आपने एक एनालिसिस कर लिया कि आपका कन्वर्शन रेशियो क्या है, कहाँ पे आपका सेल हो रहा है, किस तरीके से सेल हो रहा है, कहाँ पे आप अटक जा रहे हो, कहाँ पे आप पीछे आ जा रहे हो। और इसके बाद हमने हमारा जो कोर्सेज आपने देखा हुआ है उसके बारे में आपको पता चलेगा कि किस तरीके से अपना सेल्स पिच जो है उसको किस तरीके से बेहतर बनाएं। इस तरीके से उसको थोड़ा थोड़ा चेंजेस हम करके बेहतर बना सकते हैं और इसको प्रैक्टिस करते रहना पड़ेगा, प्रैक्टिस करते रहना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि ये कोर्स आपने कर लिया फिर कल जाके आपने अपना वीकनेस लिख लिया, तीसरे दिन जाके आप पूरा स्टार सेल्समैन बन जाओगे, ऐसा कभी नहीं होगा। ये आपको खुद को प्रैक्टिस करना पड़ेगा, मैं कुछ नहीं कर सकता, कोई भी कुछ नहीं कर सकता जब तक आप खुद कुछ नहीं करोगे। तो इस जगह पर आपको ये एक्सरसाइज फॉलो करना है, फॉलो करने के बाद प्रैक्टिस करना, प्रैक्टिस करना, प्रैक्टिस करना, प्रैक्टिस करना। डर को कैसे कम करें, थोड़ा सा रिसर्च करें, थोड़ा सा पढ़िए। हमारे जो प्रोफेशनल एटिकेट्स कोर्स है या जितने भी सारे कोर्सेस हैं हमारे skillyogi.com पे, उसको कीजिए ताकि आपको ये समझ में आएगा कि किस तरीके से आप अपने पर्सनैलिटी को बेहतर बना सकते हैं और किस तरीके से अपना जो वीकनेसेस है उसको कम करके एक बहुत ही बढ़िया सेल्स पर्सन बन सकते हैं, अपने कन्वर्शन रेशियो को बढ़ा सकते हैं।